महाराजपुर विधायक नीरज दीक्षित द्वारा पिछले करीब बीस दिनों से अपनी विधानसभा में निकाली जा रही किसान संघर्ष पदयात्रा का मंगलवार को नौगांव में विशाल आमसभा के साथ समापन हुआ। तहसील परिसर के सामने आयोजित की गई आमसभा में विधायक के अलावा बतौर मुख्य अतिथि पूर्व मंत्री जयवर्धन सिंह, प्रदीप जैन, चित्रकूट विधायक नीलांशु चतुर्वेदी, chhatarpur विधायक आलोक चतुर्वेदी, राजनगर विधायक नाती राजा, कांग्रेस जिला अध्यक्ष लखनलाल पटेल, कार्यकारी जिला अध्यक्ष गगन यादव ने आम जनता को संबोधित करते हुए भाजपा सरकार पर निशाना साधा। इस दौरान स्थानीय अधिकारी कर्मचारियों पर भ्रष्टाचार के आरोप लगाकर कांग्रेसी सरकार पर जमकर बरसे। मुख्य अतिथि जयवर्धन सिंह ने कहा कि भाजपा की सरकार झूठ बोलकर लोगों के साथ छलावा कर रही है और यही कारण है कि आने वाले समय में मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनने जा रही है। उन्होंने कहा कि हाल ही में भाजपा सरकार द्वारा प्रदेश में पटवारी भर्ती घोटाला किया गया है, जो कि युवाओं के भविष्य के साथ खिलवाड़ करता है। सुनिए विधायक की आम सभा में पहुंचे जयवर्धन सिंह ने क्या बड़ी बातें कही।
रेडी रोल करो। चलो, आज आपने घेराव किया है, आम सभा की है, क्या उद्देश्य है, क्या परेशानियों को लेकर आपने ज्ञापन दिया है?
हमारे लोकप्रिय विधायक नीरज दीक्षित जी ने लगातार बीस दिन की पदयात्रा की थी किसानों के मुद्दों को लेकर, और आज उसका समापन नौगांव में हुआ था। इसमें जो कुछ विशेष मुद्दे आज हमने रखे हैं, सबसे पहले जो महंगाई की मार भाजपा के राज में किसान पर पड़ रही है, जिससे कि आज हर किसान परेशान है। एक तरफ मोदी जी कहते थे कि भाजपा की सरकार किसान की आय दोगुनी कर देगी, लेकिन भाजपा के राज में, शिवराज सिंह जी के राज में किसान की लागत दोगुनी हो गई है और किसान की आय आधी हो चुकी है। इसी संबंध में नीरज दीक्षित जी ने लगातार बीस दिन की पदयात्रा की थी। आज इस यात्रा में हमारे सभी दिग्गज नेता, हमारे विशेषकर हमारे पूर्व केंद्रीय मंत्री प्रदीप जैन जी भी आज यहाँ मौजूद थे, हमारे chhatarpur के वरिष्ठ हमारे विधायक अजय चतुर्वेदी जी यहाँ मौजूद थे, हमारे युवा विधायक चित्रकूट के प्रियांशु भैया भी यहाँ मौजूद थे, हमारे वरिष्ठ विधायक राजनगर के नाती राजा भी यहाँ मौजूद थे। और हम सबका इसमें यही कहना है कि आज जो तानाशाही भाजपा की हो गई है, कहीं ना कहीं जो मांगे जनता की है उन पर सुनवाई नहीं हो रही है। और ये सिर्फ इसलिए क्योंकि आज भाजपा के नेताओं में जो अहंकार और घमंड भर गया है, उसका ही परिणाम है कि आज किसान सड़कों पर आ रहा है, किसान परेशान है, पीड़ित है। और हमें पूरा विश्वास है कि जो माहौल इस बार दिख रहा है, बड़ा परिवर्तन होगा मध्य प्रदेश में, क्योंकि जो बातें कमलनाथ जी कह रहे हैं, अभी कुछ दिन पहले ही प्रियंका गांधी जी भी ग्वालियर में थी, जहां उन्होंने एक बहुत बड़ी घोषणा की है कि अगर सरकार कांग्रेस की आएगी तो पाँच हॉर्स पावर तक जो बिजली के बिल हैं वो निःशुल्क किए जाएंगे। इसके साथ साथ जो बिजली का पुराना बकाया है पूरा किसानों का और आम लोगों का, वो पूरा माफ़ किया जाएगा। तो हमारी इसीलिए जो पूरे प्रदेश भर में हर ज़िले में हमारे प्रदर्शन चल रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं जो स्थिति ज़मीन पर है, जो आज वास्तविकता है, पिछले चार सालों में कोई भी भाजपा का नेता नौगांव नहीं आया, chhatarpur नहीं आया। अब चुनाव आ गए तो सब आ रहे हैं, क्योंकि मौसम चुनाव का है, लेकिन ये लोग सिर्फ राजनीति करते हैं, जनसेवा का इनमें कोई भाव नहीं है और हमें पूरा विश्वास है कि इस बार एक तरफा सरकार कांग्रेस की बनेगी।
जयवर्धन सिंह जी, मेरा एक और सवाल आपसे है कि मध्य chhatarpur के बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री इस समय कमलनाथ जी के यहाँ कथा कर रहे हैं, क्या इससे फर्क पड़ने वाला है चुनाव में?